श्री राम के पृथ्वी छोड़ने के समय क्यों जाना पड़ा था hanuman ji को नागलोक? मित्रों, वैसे तो hanuman ji श्री राम के परम भक्त हैं। ना हनुमान के बिना राम रह सकते हैं और ना ही राम के बिना हनुमान। लेकिन ऐसी क्या वजह थी जिसके चलते प्रभु राम को देवलोक जाते समय अपने भक्त हनुमान को खुद से दूर करना पड़ा? भला hanuman ji से ऐसी क्या भूल हो गई थी? तो दोस्तों, ये तो जग जाहिर है कि संसार में आने वाला प्रत्येक मनुष्य अपने जन्म से पहले अपनी मृत्यु का दिन यमलोक में निश्चित करके आता है, क्योंकि यही नियम मनुष्य रूप में जन्म लेने वाले भगवान के अवतारों पर भी लागू होता है और समय समाप्त होने के बाद उन्हें भी अपना देह त्यागना पड़ता है। इसी प्रकार त्रेता युग में मनुष्य रूपी जन्म लेने वाले भगवान श्री राम का भी अंतिम समय आ चुका था। आपको बता दें, लंका दहन करने के बाद राम जी ने अयोध्या पर 11,000 सालों तक राज किया, परंतु पहले देवी सीता और फिर लक्ष्मण जी के देह त्यागने के बाद उनका भी मन सांसारिक मोहमाया में लगना बंद हो गया था और आखिरकार उन्होंने भी अपने प्राण त्यागने का निश्चय कर लिया। परंतु श्री राम इस लोक को छोड़कर वापस विष्णु लोक जाते भी तो जाते कैसे? आखिर इसमें उनकी सबसे बड़ी समस्या उनके प्रिय भक्त hanuman ji ठहरे। जी हाँ मित्रों, श्री राम के साथ उनके सुख दुख के साथ ही hanuman ji आखिर अपने स्वामी को संसार छोड़कर देवलोक कैसे वापस जाने देते? और hanuman ji के रहते मृत्यु के देवता यमराज को श्री राम के समीप आना तो दूर, उनके सामने खड़े रहने की भी हिम्मत नहीं थी। यमदेव भी ये बात अच्छी तरह जानते थे कि श्री राम की मृत्यु की खबर सुनकर hanuman ji सारा संसार उथल पुथल कर देंगे और उनसे युद्ध करके राम जी के प्राण लेना पागलपन होगा। अब क्योंकि श्री राम ने धरती पर मनुष्य रूप में जन्म लिया था, इसलिए यहां से जाने का एक ही रास्ता था और वह थी मृत्यु, जो कि सिर्फ यमराज के ही हाथों संभव था। मगर hanuman ji के होते हुए यह पूरी तरह नामुमकिन था। ऐसे में जब प्रभु राम के शरीर त्यागने का समय आया तो उन्हें एक तरकीब सूझी और उन्होंने अपनी अंगूठी को महल के फर्श के एक छेद में गिरा दिया और hanuman ji को उसे खोज कर लाने के लिए कहा ताकि अयोध्या में यम के प्रवेश का रास्ता साफ हो सके। अब स्वामी की बात को भला hanuman ji कैसे टाल सकते थे? उन्होंने फटाक से खुद का स्वरूप छोटा करते हुए बिल्कुल भंवरे जैसा रूप ले लिया और अंगूठी को ढूंढने के लिए छेद में प्रवेश कर गए। परंतु मित्रों, भगवान श्री राम द्वारा बनाया गया यह छेद केवल एक छेद नहीं बल्कि एक सुरंग का रास्ता था जो कि सांपों के नगर लोक तक जाता था। इसी रास्ते से होते हुए hanuman ji नागों के राजा वासुकी के पास गए, उन्हें अपने आने का कारण बताया। hanuman ji की बात सुनकर वासुकी जी थोड़ा सा मुस्कुराए, क्योंकि वह समझ चुके थे कि अब धरती से श्री राम के जाने का समय आ चुका है। जिसके बाद वासुकी जी बजरंगबली को पाताल लोक लेकर गए, जहां अंगूठियों का पहाड़ का ढेर लगा हुआ था।
वासुकी ने बजरंगबली से कहा, आप यहाँ अपने प्रभु की अंगूठी ढूंढ लीजिए। लेकिन hanuman ji व्याकुल हो गए, क्योंकि अंगूठियों के इन ढेर में प्रभु श्री राम की अंगूठी को ढूंढना उनके लिए घास में सुई ढूंढने जितना बराबर था। लेकिन सौभाग्य से hanuman ji ने जो पहली अंगूठी उस ढेर में से उठाई वह श्री राम की निकली। मन में शंका होने पर जब उन्होंने दूसरी अंगूठी निकाली तो वह भी श्री राम की थी। वास्तव में उस ढेर की सारी अंगूठियां एक जैसी थीं, सबकी सब प्रभु श्री राम की थी। यह देखकर hanuman ji सोच में पड़ गए और उन्होंने वासुकी जी से इसका राज पूछा। hanuman ji के प्रश्न पर वासुकी जी मुस्कुराए और बोले, हनुमान तुम्हें क्या लगता है, आज तक सिर्फ एक ही राम ने इस पृथ्वी पर जन्म लिया है? शायद तुम ये नहीं जानते हो कि अब तक ऐसे कई राम पृथ्वी पर अवतरित हो चुके हैं और आगे ना जाने कितने होने वाले हैं, क्योंकि परमपिता ब्रह्मा की सृष्टि का यही विधान है और भगवान ब्रह्मा के आधे दिन को एक कल्प कहा जाता है और हर कल्प में उन्हीं शस्त्र चतुर्युग के त्रेता युग में प्रभु श्री राम पृथ्वी पर अवतरित होते हैं और आप भी हर कल्प में उनके साथ अवतरित होते हैं। फिर उनके देवलोक जाने के समय उनकी अंगूठी को ढूंढने के लिए आप यहाँ आते हैं और जब आप यहाँ आते हैं तो आपकी गैर मौजूदगी में प्रभु श्री राम इस सांसारिक मोहमाया को त्याग कर यमराज के साथ देवलोक की तरफ प्रस्थान करते हैं, जिसके साथ ही अंगूठियों का यह ढेर भी बढ़ता रहता है। नागराज वासुकी की इन बातों को सुनकर hanuman ji को समझते देर नहीं लगी। अब जब वह अयोध्या वापस लौटेंगे तो श्री राम वहां नहीं होंगे। ऐसे में अयोध्या जाकर आखिर वह क्या करेंगे? फिर माना जाता है दोस्तों कि बजरंगबली इस घटना के बाद अयोध्या वापस कभी नहीं गए, लेकिन वह कहाँ गए ये आज भी रहस्य बना हुआ है। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।